हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और ये देखिए, बिहार शिक्षा विभाग पटना की तरफ से NOTIFICATION जारी हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखिए 29 जनवरी का NOTIFICATION है और ये जो है वो TRE 3 को लेकर है, यानी कि टी टीचर रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम 3, क्योंकि TRE 1 और TRE 2 ये दोनों बिहार में हो चुके हैं। तो TRE 3 मैंने आपको पहले ही बताया था कि बहुत जल्द NOTIFICATION आएगा और ये NOTIFICATION आपको फरवरी में देखने को मिल जाएगा निश्चित रूप से। ऐसा क्यों है? क्योंकि यह जब हम इस लेटर को देखेंगे तो आपको सब कुछ समझ में आएगा कि ऐसा क्यों है। तो ये देखिए, प्रेषक हैं कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव, निदेशक माध्यमिक शिक्षा, और इन्होंने लेटर लिखा है सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी बिहार के लिए। क्या लिखा है इन्होंने? मांगा है जो रिक्त पद हैं शिक्षकों के उनके बारे में ब्यौरा, क्योंकि TRE 1 में भर्तियां हुई हैं, उसके बाद भी वैकेंसी रही थी जिन टीचर्स ने ज्वाइन नहीं करा, उसके साथ साथ TRE 2, TRE 2 में ये ज्वाइनिंग करा रहे हैं, उसके बाद जो रिक्त पद हैं उनको लेकर तो पूरा यहाँ पर पूरा ब्यौरा मांगा है और पूरा प्रपत्र में भर कर देना है बहुत जल्दी से जल्दी। क्यों? क्योंकि TRE 3 का NOTIFICATION निकालना है। तो इसमें सब यहाँ पर दे रखा है। ये देखिए 10/4/2023 को अधिसूचित किया, जो अधिसूचित हुई है के परिप्रेक्ष्य में बिहार लोक सेवा आयोग, ये विज्ञापन संख्या देखिए छब्बीस स्लैश दो हज़ार तेईस जो TRE 1 था और सत्ताईस स्लैश दो हज़ार तेईस था वो TRE 2 था, के तहत अनुशासित अभ्यर्थियों की नियुक्ति की कार्रवाई की गई है। पुनः तृतीय चरण देखिए, ये TRE 3 के तहत नियुक्ति है। यहाँ पर देखिए TRE 3 के तहत नियुक्ति की कार्रवाई की जानी है। आप अवगत हैं कि TRE 1 और TRE 2 के तहत नियुक्त शिक्षकों में स्थानीय निकाय के जो शिक्षक थे उनकी संख्या लगभग 20 से 25 हज़ार के आसपास थी। ऐसी परिस्थिति में स्थानीय निकाय के जो शिक्षक रेगुलर हो गए हैं उनके रिक्त हुए पदों की गणना करके उसे प्रशासी पदवर्ग समिति से विद्यालय अध्यापक के पद का सृजन कराना आवश्यक हो गया है। आपसे रिक्ति की सूचना अप्राप्त रहने के कारण अग्रेतर जो कार्रवाई है इनकी अग्रेतर वो बाधित हो रही है, यानी कि इसको अपडेट दिया ही नहीं है अभी तक कि कितनी वैकेंसी इससे रिलेटेड खाली हैं। उल्लेखनीय है इस संबंध में आपको पूर्व में ही वांछित रिक्ति 2 दिनों के अंदर भेजने का निर्देश दिया गया था, है ना। तो ये सब इसमें दे रखा है। तो इसमें इसके साथ साथ ये भी है कि आपको पुनः निर्देशित किया जाता है कि अपने ज़िले के अंतर्गत नियुक्त स्थानीय निकाय के शिक्षक जो कि TRE 1 और TRE 2 के तहत विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्त हो गए हैं से संबंधित जितनी भी रिक्ति हैं, ये देखिए रिक्ति की सूचना प्रपत्र दे रखे हैं इन्होंने, वो मैंने आपको यहाँ पर दिए नहीं है। पूरा प्रपत्र बना है, उसमें कॉलम बना है, फिफ्थ वन टू फिफ्थ के लिए अलग, सिक्स टू एट्थ के लिए अलग, नाइन टेंथ का अलग, इलेवन ट्वेल्थ का। तो इस तरह से प्रपत्र दे रखा है। उस प्रपत्र में 2 दिनों के अंदर ये देखिए इसमें दे रखा है दो दिन के अंदर हद, हद वो अद्यो हस्ताक्षरी को ईमेल आईडी के पर भेजना सुनिश्चित करें। तो ये देखिए इसका मतलब क्या हुआ कि आप खुद सोचिए कि यहाँ पर ये देखिए इनका साइन भी है उनतीस एक चौबीस के, और पूरा इसका ये यहाँ पर है कि टी आर ई थ्री, मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी कि जैसे ही टी आर ई टू की नियुक्ति होगी टीचर्स की, तुरंत टी आर ई थ्री का ही NOTIFICATION जारी करेंगे, आप देखिएगा, ठीक है। तो टी आर ई थ्री ये अपडेट करेंगे क्योंकि तीन चरणों में पहले से ही ये कह दिया था कि जो यहाँ पर बिहार में टीचरों की भर्ती होगी वो उनमें तीन चरणों में होगी अभी। और उसके बाद बीपीएससी के अध्यक्ष ने खुद ही कहा है कि जो हर साल अगस्त में हम लोग बेसिक के टीचर्स की वैकेंसी निकाला करेंगे। तो ये चीज़ तो एक अलग हो गई फ़िलहाल, तो इसलिए दो चरण तो टी आर ई वन और टी आर ई टू के हो ही गए, है ना, और टी आर ई थ्री के NOTIFICATION आएगा। तो जो बच्चे अगर तैयारी में लगे हैं या जिनका टी आर ई वन या टी आर ई टू में किसी कारणवश नहीं हुआ है, वो अपनी तैयारी में लगे रहें। निश्चित रूप से जैसे ही वैकेंसी आएंगी आपको जो है मौका मिलेगा। और आप सभी को पता है कि प्राइमरी की अगर पीआरटी की वैकेंसी आएंगी तो उसमें जो है बीएड वालों को तो मौका है ही नहीं, है ना, बीएड वालों को मौका नहीं मिलेगा, ये बात तो पहले ही क्लियर हो चुकी है। तो उसमें डिप्लोमा वालों को मौका है, डीएलएड वगैरह वालों को। लेकिन अगर इससे ऊपर जो भी है, यानी कि सिक्स टू एट्थ के लिए, नाइन टेंथ के लिए, इलेवन ट्वेल्थ के लिए जो भी वैकेंसी आएंगी उसमें बीएड वालों को मौका डेफिनेटली मिलेगा। तो यहाँ पर ये एक अच्छी बात है कि टी आर ई थ्री के लिए बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं तो उनको यहाँ पर मौका मिलेगा और वो अपनी तैयारी में लगे रहें। वैकेंसी अच्छी खासी आएंगी निश्चित रूप से, क्योंकि देखिए पिछली बार भी जो पौने दो लाख तो पहली बार में आई और दूसरी बार में जो है आपको एक सवा लाख आई, तो है ना। तो आप इस समय भी सत्तर से अस्सी हज़ार वैकेंसी निश्चित रूप से आपको देखने को मिलेंगी और पचास हज़ार से तो ज़्यादा ही रहेंगी फ़िलहाल, क्योंकि पच्चीस से तीस हज़ार तो खुद ही कह रहे हैं इनके जो संविदा वाले जो टीचर्स थे वो रेगुलर हो गए हैं, तो इतनी वैकेंसी तो डेफिनेटली आएंगी। तो फ़िलहाल काफ़ी यहाँ पर वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी। और जो बच्चे ये इस लेटर से काफ़ी कुछ क्लियर भी हो गया, क्योंकि इन्होंने यहाँ पर पूरा अपना दे रखा है कि ये टी आर ई थ्री में जो है वो नियुक्ति करने के बिल्कुल प्लान में है। अगर ये इन्हें नहीं करना होता तो यहाँ पर ये लाइन नहीं देते, केवल इतने कहते कि हमें डाटा टी आर ई वन और टी आर ई टू के अंतर्गत जिन अभ्यर्थियों को स्थानीय निकाय के शिक्षकों को नियुक्ति किया गया है परमानेंट टीचर के रूप में, तो उनकी हमें डाटा चाहिए बस। टी आर ई थ्री को बिल्कुल नहीं देते। जब इन्होंने टी आर ई थ्री यहाँ ओपन कर रखा है तो इसका मतलब टी आर ई थ्री का NOTIFICATION आपको बहुत जल्दी देखने को मिलेगा। तो एक अच्छी न्यूज़ है सभी बच्चों के लिए, पूरी तैयारी में लगे रहिए, मेहनत कीजिए अच्छे से, डेफिनेटली आपको जॉब मिलेगी। उत्तर प्रदेश में भी आपको टीचर्स की वैकेंसी देखने को जल्दी ही मिलेंगी, क्योंकि नया आयोग जो है यूपी में भी फरवरी तक बन जाएगा सुनने में आ रहा है। और जैसे ही नया आयोग बनेगा, नया आयोग बनते ही टीचर्स की जो वैकेंसी है वो उत्तर प्रदेश में भी निकलेंगी, क्योंकि आप सभी को पता है 2024 का इलेक्शन सामने है। और यूपी में वैसे और भी पुलिस की भर्ती निकली हुई है, है ना। तो जिन बच्चों ने उसके फॉर्म भरे हैं वो उसकी तैयारी में लगी रही है। इसका भी सत्रह अठारह फरवरी को एग्ज़ाम है, है ना, सत्रह अठारह फरवरी को तो है। तो ये इस तरह से पूरी अगर आप तैयारी में लगे रहेंगे तो एक ना एक जॉब आपको ज़रूर मिलेगी। बस मेहनत करने की ज़रूरत है कि आप मेहनत किस तरह से कर रहे हैं। वैकेंसी बहुत सारी हैं और आपकी क्वालिफ़िकेशन के अकॉर्डिंग ही हो रही हूँ, क्योंकि हर लेवल का वैकेंसी आ रही है, टेंथ से लेकर पूरा ऊपर लेवल तक की सारी वैकेंसी आ रही हैं। बस पढ़ाई में लगी रहिए, मेहनत करती रहिए, निश्चित रूप से सिलेक्शन होगा आपका। और मिलूंगी अगली वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो दोस्तों तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।